तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपकी YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे Chapter3 और व्याख्या खंड, ये आठवां होगा लेक्चर। इससे पहले सात वीडियो ऑलरेडी पहले से उपलब्ध है आपके ही चैनल पर ShuklaStudyPoint पर, उसको आप लोगों ने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, जिसमें हमने व्याख्या खंड को लेकर के जो है तमाम सारी बातें बताई हैं। व्याख्या खंड का मतलब मेरा यह है कि जैसे कि जो भी कवि आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं, उन कवि के द्वारा रचित जो भी एक प्रकार से कविताएं या फिर रचनाएं उनकी आपके पाठ्यक्रम में संकलित की गई हैं, उनकी व्याख्या को लेकर के मैं बातें बता रहा हूं। उसी श्रृंखला में सबसे पहले हमने विद्यापति जी के बारे में समझा। विद्यापति के जो उन्होंने राधा प्रेम या फिर श्री कृष्ण प्रेम रहा हो, राधा की वंदना रही हो, उनके बारे में हमने देखा। तीनों तीन वीडियो उनकी, तीन वीडियो गोरखनाथ की अवेलेबल हो गई हैं। और यह अमीर खुसरो की एक प्रकार से दूसरी वीडियो है अमीर खुसरो से संबंधित। इससे पहले हमने जो है जो उनकी कव्वाली थी अर्थात मोसे नैना मिलाई के, वो अवेलेबल हो चुकी है, उसकी व्याख्या हमने दे दी है कि छापा तिलक तजदीनी रे तो से नैना मिलाई के, वो इसकी इस कव्वाली की व्याख्या आपके चैनल ShuklaStudyPoint पर उपलब्ध है, उसको आप लोग देखिए। और उसका जो गीत है इनका जो अमीर खुसरो के द्वारा लिखित है, काहे को ब्याही विदेश रे लखी बाबुल मोरे, इस गीत की भी व्याख्या दोनों खंडों की हमने कर दी है। तो इन सभी वीडियोस को आप लोग देख लीजिएगा। और एक बार फिर से मैं बता दूं, जितने भी लोग कमेंट सेक्शन में मतलब ये लिखते हैं कि हाँ मेरी यूनिवर्सिटी से संबंधित पढ़ाओ, ये यूनिवर्सिटी मेरा सिलेबस ये है वो है, आप सिलेबस की चिंता ना करो, सभी का सिलेबस यही है, यह बात ध्यान रखोगे। लगभग मैं बता दूं तो अधिकतर विश्वविद्यालय, अधिकतर क्या सभी विश्वविद्यालयों का सिलेबस लगभग यही है, यह बात आप ध्यान रखोगे। कौन सा सिलेबस जो मैं पढ़ा रहा हूं, तो जो अगर फर्स्ट सेमेस्टर में आप हैं, आप पुराना सिलेबस जो है वहां से डाउनलोड करते हो, उसके बाद में कहते हो कि जो है ये सिलेबस है सर जी, तो पुराना सिलेबस अब नहीं, नया सिलेबस जो है चेंज हो गया है। सिलेबस की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो देख लीजिएगा, उसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है। तो न्यू सिलेबस जो होगा 2022 का, उसको देखिएगा, 2022 लिखा हुआ होगा थंबनेल में, तो 2022 वाला सिलेबस देख लेना और वही सिलेबस में आपके है। तो जो पढ़ा रहा हूँ एकदम से आसानी से सभी लोग पढ़ो, ओके। चलिए, तो Hindi Sahitya HindiKavya जो आपके पाठ्यक्रम का मतलब पेपर का नाम है। और ध्यान रखेंगे जो सेमेस्टर वाइज परीक्षा होती है उसमें पेपर बहुत सारे लोग पूछते हैं कि पेपर कितना पेपर होगा होता है, तो एक ही पेपर होगा। हो सकता है उनके हिसाब से अगर एक पेपर ना ले तो दो पेपर भी ले सकते हैं, लेकिन पेपर तो अभी तक जो जानकारी के मुताबिक बता दूँ तो एक ही पेपर होगा। उसका पैटर्न जो है मॉडल पेपर के नाम से हमारा चैनल चैनल पर पहले से वीडियो अवेलेबल है, उसमें कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, अति लघु उत्तरीय कैसी व्याख्या से कैसे कैसे क्या होता है उसको सब हमने बता दिया है। अब यहाँ पर चुपचाप आराम से क्लास लो, बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बातचीत ना करो, ठीक है, नहीं तो एक दिन ऐसे होगा तो ब्लॉक कर दिए जाएंगे सभी लोग, ओके। आप बात ध्यान रखेंगे। तो आप लोग बातचीत बिल्कुल भी ना करो, यहाँ पर पढ़ने आए हैं तो आप कुछ ना कुछ यहाँ से सीख करके जाओ। तो नई शिक्षा नीति के अनुसार जो सिलेबस लागू हुआ है सभी विश्वविद्यालयों में समान होगा, ठीक है। Live class आपके सामने प्रस्तुत हूँ मैं, रात के आठ बज कर के मेरे भाई लगभग तीन मिनट हो चुके हैं और मैं आपके सामने सामने समक्ष प्रस्तुत हूँ।
आज के वीडियो में हम अमीर खुसरो के द्वारा रचित जो कुछ दोहे हैं उन दोहों की व्याख्या के बारे में देखेंगे। जैसे कि पहला दोहा होगा, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस और चल खुसरो घर आपने रैन भई चहुदेश, पहला दोहा। दूसरा दोहा है, खुसरो रैन सुहाग की जाकी पी के संग तन मेरो मन पियो को दो भये इकरंग, ये दूसरा दोहा, इसकी व्याख्या देखेंगे। उसके बाद में तीसरा दोहा है, देख मैं अपने हाल को रोऊं जार ओ जार वह गुणवंता बहुत हैं हम हैं अवगुणहार, इस दोहे की व्याख्या। तीसरा दोहा। चौथा दोहा की व्याख्या, चकवा चकिया दो जने उनको मारे न कोई इह मारे करतार के रैन बिछोही होए। और जो पांचवा दोहा होगा आपका, सूजी मतलब सेज सूनी देख के मैं रोऊं दिन रैन और पिया पिया मैं करत हूँ पल भर सुख न चैन। ये पांच दोहे हैं, इन पांच दोहों की व्याख्या हमको करनी है। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा तो इसलिए आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर पहले से ही कर दीजिए। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। दस दस लोगों के पास प्रत्येक व्यक्ति वीडियो को शेयर करेंगे। ओके, आइए बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से चर्चा करने वाले हैं। पहला दोहा आपके समक्ष प्रस्तुत है। देखिए यहाँ पर पहला दोहा कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश। जब इसकी एक लाइन आप पढ़ेंगे कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, इसका तो अगर अर्थ निकाले तो गोरी माने एक प्रकार से अगर अर्थ देखें हम इसका सीधे सीधे अर्थ, तो एक मतलब स्त्री को इंगित करते हुए स्त्री को प्रतीकात्मक जो है स्वरूप में प्रस्तुत किया गया है। बट यहाँ पर पहले अर्थ समझो, उसके बाद में इसका भावार्थ में बता दूंगा। तो गोरी सोवे सेज पर, ठीक है, मुख पर डारे केस मतलब मुख पर अपने जो है केस माने होता है बाल, गोरी मतलब गोरी, सोवे मतलब होता है सो रही, सेज माने होता है बिस्तर पर, और कहाँ पर सेज पर, मुख पर डारे केस मतलब अपने मुख पर केस को फैलाए हुए मतलब कि बालों को बिखेरे हुए वह सो रही है। चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश। जब ये ये लाइन आप पढ़ेंगे तब जो है इसकी एक प्रकार से भावार्थ आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले अब हम इसके एक एक जो है पहलुओं को टटोलते हुए अर्थ और भावार्थ दोनों को बताते हुए चलते हैं। ठीक, आपसे एग्जाम से पूछी जाएगी तो व्याख्या में आप भावार्थ लिखने का प्रयास करें। ठीक है, भावार्थ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हालांकि अर्थ को लिख के बाद में अर्थात लगा करके आप भावार्थ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना क्या होगा, सबसे पहले आपको संदर्भ लिखना होगा। संदर्भ में आप क्या लिखेंगे, संदर्भ में आप लिखिएगा कि प्रस्तुत पंक्तियाँ डॉक्टर परमानंद पंचाल द्वारा संपादित अमीर खुसरो व्यक्तित्व एवं कृतित्व, ये पुस्तक का नाम है जिसका संपादन डॉक्टर परमानंद पंचाल ने किया है, इसका संपादन किया है और अमीर खुसरो की रचनाओं को संग्रहित करके पुस्तक बनाई है। उस पुस्तक का नाम है, क्या नाम है, अमीर अमीर खुसरो व्यक्तित्व एवं कृतित्व। तो उसी पुस्तक के दोहे भाग से उद्धृत है। तो दोहे भाग से क्या है, लिया गया है या फिर उद्धृत है, जिसके रचयिता कौन है, अमीर खुसरो जी हैं। ओके, इतनी बात क्लियर होगी। ये होगा आपका संदर्भ। प्रसंग में आप लिखेंगे कि अपने गुरु सूफी संत हजरत निज़ामुद्दीन औलिया जो थे इनके गुरु, उनकी जब मृत्यु हो जाती है, उनका निधन हो जाता है, तो निधन का समाचार जब अमीर खुसरो सुनते हैं तो लगभग पागल से हो जाते हैं और वह गुरु की समाधि में लीन रहने लगते हैं। और उसी समय जो है यह दोहा उनके मुख से निकलता है और उसी समय इस दोहे की रचना जो है अमीर खुसरो करते हैं। कौन से दोहा? कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस और चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश। कहने का मतलब इसका यह है, नायिका अर्थात जो गोरी का तात्पर्य यहाँ पर है, गोरी का मतलब यहाँ पर क्या है बताएं? गोरी का मतलब कि यहाँ पर प्रिय या फिर जो है गुरु से है। तो यहाँ पर एक तो गोरी का मतलब होता है प्रिय, या एक प्रकार से गो, गो, गोरी का तात्पर्य यहाँ पर है किससे? गुरु से। सेज माने होता है सैया, मतलब लेटने का स्थान, बिस्तर। केस माने बाल और रैन माने होता है यहाँ पर देखेंगे मतलब रात या फिर अंधेरा हो गया है। अब इसकी व्याख्या सुनो। खुसरो कहते हैं, अमीर खुसरो जी कहते हैं, आप लिखेंगे व्याख्या में कि अ, अमीर खुसरो जी कहते हैं कि जीवात्मा जो है, जो जीवात्मा है वो परमात्मा में मिल गई है। मतलब सीधे लिखेंगे कि जीवात्मा जो है परमा-, परमात्मा में मिल गई है। और जब जीवात्मा जो होती है परमात्मा में मिल जाती है तो जिस प्रकार से गोरी एक जो है स्त्री जो होती है अपने मुख पर डाले, मतलब एक प्रकार से केस की भांति जब पड़ी होती है तो वह एक प्रकार से जान लीजिए जीवात्मा परमात्मा में मिल गई है। इसको प्रतीकात्मक किया गया है कि जब आत्मा परमात्मा से मिलती है, जिस प्रकार से मुख पर डाले हुए गोरी जो है सो रही है अपने सेज पर, ठीक उसी को एक प्रकार से तुलनात्मक, एक प्रकार से प्रतीकात्मक शब्दावलियों का प्रयोग करते हुए कहा गया। तो खुसरो कहते हैं कि जीवात्मा जो है परमात्मा से मिल गई है, ऐसा प्रतीत होता है या ऐसा लगता है कि जो नायिका है, जो गोरी है, अर्थात जो जीवात्मा है जिसको आप कहते हैं, सुख की सेज पर लेटी हुई है। किस पर? सुख की सेज पर सो रही है या फिर लेटी हुई है। और क्या है, उनके केस अर्थात जो उनके बाल हैं, नायिका का जो बाल है उनके मुख पर जो है पड़ा हुआ है, अर्थात अपने मुख को वो अपने बालों से क्या करी हुई है, ढके हुई है। चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश। अब क्या आगे क्या है इसका मतलब, आगे कहते हैं मतलब इसका कहने का मतलब ये है कि मतलब अगर एक गोरी सो रही है, इसका मतलब ये है कि अपने प्रियतम अर्थात परमात्मा से उसका मिलन होगा। किसका? आत्मा का। तो आत्मा का परमात्मा से मिलन हो गया है। इस दशा को जब, अ, जो है, इस दशा को जब खुसरो देखते हैं तो कहते हैं कि हे खुसरो, या फिर हे एक प्रकार अपने हिसाब से वो कहते हैं कि हे लोगों, या फिर चल खुसरो, मतलब अपने आप को इंगित करते हुए कहते हैं कि हे खुसरो, अब संसार में चारों ओर क्या हो चुका है, रैन हो गई है। रैन बही चौदेश, चौदेश माने चारों तरफ क्या हो गई है, रैन अर्थात क्या हो गया है, अंधेरा हो गया है। तो अब हमको भी चलना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि खुसरो कहते हैं कि अब संसार में चारों ओर क्या हो चुका है, अंधकार हो चुका है। अब मेरा भी समय घर चलने का अर्थात अपने प्रिय अर्थात गुरु के पास चलने का हो गया है। ये कहते हैं कि चल घर आपने, घर आपने का मतलब कि अब गुरु के पास चलने का समय हो गया है, अर्थात संसार को छोड़ने का समय हो गया है। तो ये इस दोहे की व्याख्या थी जो कि अमीर खुसरो ने बताई। अब इसमें आपको विशेष लिखने के लिए कुछ बातें आएंगी, तो इसका विशेष आप कैसे लिखोगे? विशेष में आप पहला हेडिंग डालेंगे। विशेष में पहली चीज़ क्या, पहली विशेष इसमें है कि इन पंक्तियों में खड़ी बोली का सुंदर प्रयोग हुआ है। सबसे पहले इसमें खड़ी बोली का सुंदर प्रयोग। दूसरा हेडिंग विशेष डाल करके क्या लिखेंगे, दूसरा दो नंबर डालेंगे और लिखेंगे कि रहस्य भावना इसमें है। क्या है? रहस्य भावना है। तीसरी बात क्या है इसमें, तीसरी बात है कि सोवे सेज जो यहाँ पर शब्द है आपका, सोवे सेज जो शब्द है यहाँ पर देखेंगे तो अनुप्रास अलंकार की झलक हमको दिखाई पड़ती है। चौथा आप विशेष में आप लिख सकते हैं कि शांत रस भी इसमें आप देखेंगे तो इन पंक्तियों में शांत रस मिलेगा आपको, तो इन पंक्तियों में आपको शांत रस दिखाई पड़ता है। और गुण की बात की जाए तो इसमें यहाँ पर कौन सा गुण है भाई, यहाँ पर प्रसाद गुण है, ठीक। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपके समक्ष हमने प्रस्तुत कर दी। दूसरे दोहे की व्याख्या ये देखते हैं। दूसरा दोहा आपके समक्ष ये है, क्या है दोहा कि खुसरो रैन सुहाग की जाकी पी के संग और तन मेरो मन पीयू को दो भई एक रंग। मतलब कहने का तात्पर्य है, इस दोहे के संदर्भ सबसे पहले क्या देखेंगे, संदर्भ वही रहेगा कौन सा, कि प्रस्तुत पंक्तियां डॉक्टर परमानंद पंचाल द्वारा संपादित अमीर खुसरो व्यक्तित्व एवं कृतित्व के दोहे भाग से उद्धृत है या फिर ली गई है, जिसके रचयिता अमीर खुसरो जी हैं। प्रसंग में आप क्या लिखेंगे, प्रसंग में आप लिखेंगे कि इस दोहे में कवि तन और मन की बात करता है। क्या कवि तन और मन की बात करता है, इस जो है कवि में मतलब इस पंक्ति की जो है आप जो है प्रसंग में आप लिख सकते हैं। या फिर आप इसमें यह भी बात लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं मेरे भाई, या यहाँ पर ये लिख सकते हैं प्रसंग में, आप प्रसंग में यहाँ पर अभी दिखा सकते हैं कि लिखेंगे कि यहाँ पर कवि ने पति पत्नी के परस्पर मिलन के माध्यम से जीवात्मा का मिलन किससे बताया है, परमात्मा से दिखाया है। तो यहाँ पर जीवात्मा का मिलन परमात्मा से दिखाया गया है, ये भी आप लिख सकते हैं। पति पत्नी के परस्पर मिलन के माध्यम से जब पति पत्नी मिल जाए मतलब इसी प्रकार से आत्मा और परमात्मा का मिलन होता है। तो यहाँ पर समझे, अगला पहली लाइन की व्याख्या देखेंगे, खुसरो रैन सुहाग की, मतलब सुहाग की रैन मतलब ये यहाँ पर तात्पर्य होता है कि सौभाग्य। तो यहाँ पर खुसरो रैन माने होता है रात, सुहाग माने सुहाग की, जैसे इस प्रकार से सुहाग की रात होती जागी पी के संग, मतलब जो अपने प्रिय के संग में रहती है। तो इस प्रकार से जब एक प्रकार से एक स्त्री अपने सुहाग की रात्रि को अपने पति के साथ रहती, ठीक इसी प्रकार से एक आत्मा जब परमात्मा से मिल जाती तो वो चीज़ें होती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि नायिका जो है यहाँ पर वो जीवात्मा है और जो नायक है वो कौन है, परमात्मा है। तो इस प्रकार से कहा गया इसमें कि खुसरो रैन सुहाग की जाकी पी के संग तन मेरो मन पीयू को, तन मेरो मतलब तन मेरा है और मन पीयू को, पीयू को मतलब क्या होता है, जो प्रिय हैं उनके, और दो भय एक रंग मतलब दोनों एक के से मिल गए हैं। मतलब अगर इसकी व्याख्या अगर आपको लिखना हो तो कैसे लिखेंगे कि नायिका अर्थात जीवात्मा कहती है कि उसके सौभाग्य की रात्रि बहुत अच्छी तरह से अपने प्रिय अर्थात परमात्मा के साथ क्या हो गई है, बीत गई है। वह आनंद की अद्वैतमयी स्थिति ऐसी बनी कि जीवात्मा परमात्मा में क्या हो गया है, विलीन हो गया, उसी में जो है मिल गया है। जीवात्मा का तन, तो यहाँ पर तन मेरो मन पियो को, तो तन कौन सा है, जीवात्मा है, अर्थात नायिका तन है और परमात्मा का एक प्रकार से मन है। परमात्मा कौन है भाई, मन है, अर्थात जो उसके प्रिय हैं वो मन का एक प्रकार से द्योतक है। तो परमात्मा का मन दोनों एक में क्या हो गए हैं, मिल गए हैं, समाहित हो गए हैं। कहने का मतलब ये है। विशेष इसमें इन पंक्तियों में क्या बात थी, विशेष इस पंक्ति में यह था, क्या था विशेष कि इसमें सीधे सीधे आप लिखेंगे कि रहस्यवादी भावना दिखाई पड़ती है। कौन सी भावना भाई, रहस्यवादी भावना दिखाई पड़ती है। और साथ ही साथ और अगर आप विशेष में इसमें डालना चाहें तो यही बस इतने डाल देंगे तो बहुत हो जाएगा, ज़्यादा इसमें और कोई चीज़ नहीं दिखाई पड़ती है, रहस्यवादी भावना है। आगे देखते हैं अगले जो है पंक्तियों की व्याख्या। अगली ये दोहा आपके सामने है कौन सा, कि देख मैं अपने हाल को रोऊं जार ओ जार, और वह गुणवंता बहुत हैं हम हैं अवगुण हार। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोहा आपका आ चुका है। इसकी व्याख्या कैसे करेंगे, देख मैं अपने हाल को रोऊं जार ओ जार, वह गुणवंता बहुत हैं हम हैं अवगुण हार। इसकी व्याख्या आप देखिए। सबसे पहले आप समझें कि इसका प्रसंग क्या, मतलब दो एक प्रकार से इसका संदर्भ क्या लिखेंगे, तो संदर्भ इसका वही रहेगा कि प्रस्तुत पंक्तियाँ डॉक्टर परमानंद पंचाल द्वारा संपादित अमीर खुसरो व्यक्तित्व एवं कृतित्व के दोहे भाग से उद्धृत है, जिसके रचयिता अमीर खुसरो हैं। ठीक, इसकी व्याख्या आप लिखेंगे। क्या प्रसंग इसका क्या है, कवि इसमें क्या करता है, स्वयं को सांसारिकता में लिपटा हुआ पाता है और अपना दुख व्यक्त कर रहा है। आप ऐसे लिखेंगे, देख मैं अपने हाल को, कवि कहता, अमीर खुसरो कहते हैं कि देख मैं अपने हाल को, कि मैं जब अपने हाल को देखता हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा रोना आता है। जार ओ जार मतलब होता है बार बार, तो लगातार या फिर बार बार मैं रो रहा हूँ। क्यों रो रहा हूँ कि वह गुणवंता बहुत हैं, कि प्रभु जो है बहुत ज़्यादा गुणवान है, गुण की खान है, और हम हैं अवगुण हार, मतलब मैं अवगुणों का एक प्रकार से हार हूँ, अवगुण का पुतला हूँ, और प्रभु जो हैं वो गुण रूपी हैं, गुण उनके पास बहुत ज़्यादा गुणों की खान है। ठीक, कहने का मतलब ये है कि इस इन पंक्तियों में कवि कहता है कि मैं अपने जीवन को देख देख कर रोता ही रहता हूँ, क्योंकि मेरे जीवन में माया अर्थात अज्ञान रूपी भ्रमजाल पैदा हो गया है। मैंने कभी भी परमात्मा का ध्यान नहीं किया और माया के बस में होकर के स्वयं को श्रेष्ठ और सुंदर समझता रहा। लेकिन अब मैं समझ गया हूँ, अब मैं क्या समझ गया हूँ कि वे गुणवंता बहुत हैं, हम हैं अवगुणहार, कि मैं गुणों की खान नहीं हूँ, वो अर्थात परमात्मा गुणों की खान है, परमात्मा में गुण ही गुण है और वे गुणों की खान है, और मेरा जीवन जो है वो अवगुणों का क्या है, अवगुणहार, मतलब अवगुणों का क्या है, एक प्रकार से घर है, अवगुणों का मेरा जीवन एक प्रकार से घर है। अब मैं परमात्मा से मिलने को बेचैन हो रहा हूँ। इस प्रकार से इस लाइन की व्याख्या, इन पंक्तियों की व्याख्या आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसमें विशेष क्या लिखेंगे, तो विशेष जैसे इसमें कोई बात नहीं, वही विशेष रहस्यवादी भावना। ठीक, आगे अगली लाइन आपके सामने है, चकवा चकिया दो जने उनको मारे न कोई और यह मारे करतार के रैन बिछोही होए। चकवा चकिया जो होते हैं एक दो पंछी होते हैं। चकवा चकिया जो होते हैं सुरखाव पंछी का जोड़ा होता है। ये पंछी जो होते हैं काव्य में प्रेम के प्रतिमान के रूप में प्रसिद्ध हैं। जैसे कि ये जो पंछी है चकवा और चकिया, ये रात जब होती है तो रात में बिछड़ जाते हैं, मतलब रात में ये एक प्रकार से बिछड़ जाते हैं चकवा और चकिया। तो इसीलिए जब कोई जो है एक प्रकार से स्त्री और पुरुष का जो है बिलगाव होता है तो उस स्थिति में जो है इसकी मतलब इन जो है पंछियों को क्या करा जाता है, प्रतीकात्मक स्वरूप में प्रस्तुत किया जाता है कवियों के द्वारा। तो वही यहाँ पर अमीर खुसरो कहते हैं कि चकवा चकिया मतलब चकवा चकिया चकवी, चकवा चकवी दो जने उनको मारे ना कोई, मतलब कि इनको कोई मत मारो, चकवा चकवी को क्यों ना मारो कि यह मारे करतार के, मतलब ये तो करतार माने विधाता भगवान के मारे हुए हैं, मतलब ये यह मारे मतलब ये तो भगवान के मारे हुए हैं, रैन बिछोही हुए मतलब ये रात में क्या हो जाते हैं, बिछोही मतलब अलग हो जाते हैं। कहने का मतलब इसका ये है, तो मतलब इसका अर्थ सीधे सीधे ये है। लेकिन अगर इसका भावार्थ समझें अगर आप, इनमें प्रसंग क्या है, सबसे पहले प्रसंग समझो। वैसे अगर इसकी भी आपको संदर्भ की बात आए तो संदर्भ आप सीधे ही लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ डॉक्टर परमानंद पंचाल द्वारा संपादित खुसरो व्यक्तित्व एवं कृतित्व के दोहे भाग से उद्धृत है, जिसके रचयिता अमीर खुसरो हैं। प्रसंग में आप लिखेंगे कि इस दोहे में कवि चकवा चकवी को ना मारने की बात कह रहा है, ठीक। और ये हो गया आपका प्रसंग। या फिर प्रसंग में आप यह भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर कवि ने प्रेम पंछियों चकवा चकवी को हर रात्रि द्वारा मतलब हर रात्रि एक दूसरे से बिछुड़ जाते हैं और विरह में व्याकुल रहते हैं, उनके प्रति दया भाव रखने की बात कही गई है। व्याख्या आप लिखेंगे कि कवि कहता है कि चकवा चकवी पंछियों के जोड़े का कोई भी व्यक्ति आखेट ना करे, मतलब शिकार ना करे, उसको कोई भी ना मारे, क्योंकि वे तो बेचारे पहले से ही जो है सृष्टिकर्ता की बनाई हुई रात्रि के मारे हुए हैं। अर्थात अगर विधाता रात्रि न बनाता तो इनका वियोग नहीं होता और ना ही एक दूसरे से अलग हो पाते और विरह में व्याकुल रहते। आशय यह है कि इन प्रेमी पंछियों को तो रात्रि ने पहले से ही मार दिया है, पहले से एक दूसरे से बिछुड़ जाने का दंड दे दिया है, तो ईश्वर ने तो इन्हें पहले से ही विरह के द्वारा मार रखा है कि ई हमारे करतार के रैन बिछोही होए कि रात बना दी है, तो इसलिए इन पंछियों को कोई ना मारे, इसलिए इनको अन्य कोई भी व्यक्ति ना मारे, इन पर दया भाव रखे। इस प्रकार से बताया गया है। चकवा चकवी को एक प्रकार से उनके बारे में यहाँ पर समझाया गया है। आगे देखते हैं विशेष में क्या लिखेंगे इसमें, खड़ी बोली और दोहा छंद का प्रयोग हुआ है, ऐसे दोहा छंद सब है, ठीक। और चकवा चकवी में अनुप्रास अलंकार आप देख सकते हैं, चकवा चकवी, ठीक। तो ये चीज़ें आप लिख सकते हैं। आगे आप आगे देखें अगली जो है जो है व्याख्या और लास्ट आज के दोहे की एक प्रकार से सेज सूनी देख के मैं रोऊं दिन रैन और पिया पिया मैं करत हूँ पल भर सुख ना चैन। ये क्या है भाई? ये भी दोहा है, इसमें भी दोहा छंद है। आप देखेंगे सेज सूनी, इसमें भी अनुप्रास अलंकार आप देख सकते हैं। ठीक, पिया पिया मैं करत हूँ, इसमें भी अनुप्रास अलंकार आप देख सकते हैं। कई प्रकार की चीज़ें हैं। ठीक, तो इतनी चीज़ें क्लियर हो गई। और भी चीज़ें जैसे कि खड़ी बोली और दोहा छंद का सुंदर प्रयोग हुआ दोहे में, रहस्य भावना है, विरह का मार्मिक चित्रण है, माधुर्य गुण है, इसमें वियोग श्रृंगार का प्रयोग किया गया है। ठीक, अब इसमें इसकी व्याख्या समझो, एक एक व्याख्या इसकी कैसे करते हैं। तो सेज सूनी देख के मैं रोऊं दिन रैन। ठीक, सूनी मतलब क्या होता है? सूनी माने होता है खाली, सेज माने क्या होता है? सैया या फिर बिस्तर। ठीक, दिन रैन, दिन माने दिन, रैन माने रात। ठीक, तो मैं दिन रात रोता हूँ सूनी सेज देख करके, सोनी बिस्तर देख के पिया पिया मैं करत हूँ पल भर सुख न चैन। मतलब कहाँ पर कभी प्रसंग अगर जो है सबसे पहले इसका संदर्भ क्या लिखेंगे, संदर्भ वही रहेगा आपका कि प्रस्तुत पंक्तियाँ डॉक्टर परमानंद पंचाल द्वारा संपादित अमीर खुसरो व्यक्तित्व एवं कृतित्व के दोहे भाग से उद्धृत हैं, जिसके रचयिता अमीर खुसरो हैं। प्रसंग में आप लिखेंगे कि गुरु के ना रहने पर दिन रात बिताना बहुत कठिन हो जाता है, इस पर जो है कवि कहता है या फिर अमीर खुसरो कहते हैं, क्योंकि उनके गुरु मर चुके हैं और उन्हीं उन्हीं के याद में दोहा। तो यहाँ पर प्रसंग में और भी बातें आप क्या लिख सकते हैं कि यहाँ पर कवि ने नायिका के विरह के माध्यम से परमात्मा के वियोग में व्याकुल आत्मा की स्थिति का वर्णन किया है। अर्थात कवि अपने गुरु की मृत्यु के पश्चात उनकी सूनी सैया को देख करके व्याकुलता से भर उठता है और इसी समय कहता है, क्या व्याख्या में लिख देंगे कि जब से मैंने अपने प्रिय अर्थात गुरु अर्थात परमात्मा की सैया को क्या देखा, सूनी सेज देख के, मतलब जब से मैंने सूनी सेज देखा है, अमीर खुसरो कहते हैं कि जब से मैंने अपने गुरु की सूनी सेज देखा है, मैं दिन रात क्या करता हूँ, मेरा मन व्याकुल रहता है, मैं हमेशा रोता रहता हूँ। मैं प्रिय की याद में अर्थात गुरु की याद में मैं बार बार जो है प्रिय प्रिय के रट मतलब गुरु गुरु की रट लगाए रहे मतलब लगाए हुए हूँ, दिन और रात आंसू बहते ही जा रहे हैं, मैं रोऊं दिन रैन और पिया पिया मैं करत हूँ, पल पल भर सुख न चैन, मतलब मुझे पल भर के लिए सुख भी नहीं है और चैन भी नहीं है, लगातार आंसू बहते हैं, प्रिय प्रिय की रट लगाए हूँ, मुझे प्रिय से बिछुड़ जाने के बाद एक पल के लिए भी सुख का और चैन नहीं मिल पा रहा है, ऐसे आप लिख दीजिएगा। ठीक, तो सेज मतलब जब उनके गुरु की अपनी गुरु की सेज देखा कि सूनी है तो बार बार वो रो रहे हैं और पिया पिए मतलब एक प्रकार से प्रिय प्रिय की रट लगा रहे हैं, मतलब गुरु को प्रिय कहते हैं तो प्रिय प्रिय की रट लगा रहे हैं और पल भर सुख न चैन, मतलब उनको पल भर के लिए ना तो सुख है और ना ही चैन है। तो ये दोहा इसकी व्याख्या आपके सामने प्रस्तुत हमने कर दी। इसमें आप क्या लिखेंगे, सबसे पहले विशेष में आप लिखेंगे कि खड़ी बोली का सुंदर प्रयोग हुआ है, इसमें दोहा छंद भी है, या बात ध्यान रखेंगे रहस्यवादी भावना भी है, विरह का भी मार्मिक चित्रण यहाँ पर किया गया है और माधुर्य गुण यहाँ पर हो जाता है और श्रृंगार रस की भी उत्पत्ति यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से ये पांच दोहों की व्याख्या जो कि अमीर खुसरो के द्वारा रचित हैं और जो है संपादित किसके द्वारा है, डॉक्टर परमानंद पंचाल के द्वारा संपादित हैं। किस पुस्तक में, तो अमीर खुसरो व्यक्तित्व और कृतित्व नाम की पुस्तक है, उसमें ये दोहे संकलित हैं, उसी से लिए गए हैं आपके पाठ्यक्रम में। तो ये चीज़ें आपकी कन्फर्म हो गई, मतलब क्लियर हो गई। और आज जो है लगभग अमीर खुसरो की जो व्याख्या खंड है वो समाप्त होती है। अब जो कल की व्याख्या खंड होगी वो सूरदास जी के बारे में हम चर्चा करेंगे। ओके, तो सूरदास जी के बारे में हम अब नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे और जानेंगे कि सूरदास जी किस प्रकार से उनकी कौन सी रचना आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। तो भक्तिकालीन सगुण का भी एक प्रकार से अब आ जाते हैं। अब कल वाला जो होगा चैप्टर फोर उस पर पड़ा होगा और कल की वीडियो में हम बात करेंगे जो है भक्तिकालीन सगुण कवि सूरदास जी के बारे में। ओके, और सूरदास जी के बाद में हम किसके बारे में, तुलसीदास जी के बारे में चर्चा करेंगे। ठीक, तो विस्तार से हम जानेंगे सूरदास जी का जन्म, ये सभी बता देंगे कब हुआ था, क्या क्या चीज़ें। हालांकि वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप पहले व्याख्या समझे उसके बाद में। और सूरदास जी के जन्म पर जीवन परिचय वगैरह तो हमारे चैनल पर पहले से अवेलेबल है, उनको देख लीजिएगा। और तो फिर मिले नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी लोगों की अगर रिक्वायरमेंट हो तो बताइएगा, और भी चीज़ों की जो है एक प्रकार से व्यवस्था करते रहेंगे। हालांकि हिंदी की ये क्लासेस बस जल्द ही समाप्त हो जाएंगी, लेकिन कल वाली वीडियो थोड़ी लंबी आपकी हो सकती है। क्यों लंबी होगी? क्योंकि सूरदास का जो तमाम सारे पद हैं उन सभी को सोच रहा हूँ एक ही वीडियो में निपटा दूँ अगर हो सके तो, तो इसलिए वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है, तो आप सभी लोग उसके लिए तैयार हो जाइए। आज तो बस इतना ही, और इसमें आप लोगों ने देख लिया होगा तमाम सारी चीज़ें हमने आपको पहले से ही बता रखी हैं। ओके, तो ये दोहे हो गए आपके। एक बार दोहे फिर से देखिए, जो व्यक्ति नए आए हमारे साथ अभी जो भी जुड़े हैं वो देखें कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेस, ये दोहा की व्याख्या हो चुकी है। खुसरो रैन सुहाग की जाकी पी के संग, तन मेरो मन पीऊ को दो भई एक रंग, ये दूसरा दोहा। तीसरा दोहा, देख मैं अपने हाल को रोऊं जारो जार, वह गुणवंता बहुत हैं हम है गुणहार। अगला दोहा चौथा, चकवा चकवी दो जने उनको मारे न कोय, और इह मारे करतार के रैन बिछोही होए। पांचवा दोहा लास्ट दोहा, सेज सूनी देख के मैं रो दिन, दिन मैं रो दिन रैन, पिया पिया मैं करत हूँ पल भर सुख न चैन। तो ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा। बिना लाइक करके अगर आप चले जाते हो तो एक प्रकार से आप सोचिए कि आप सही तरीके से शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाए हो। ओके, क्योंकि अगर जो व्यक्ति जो है विधिवत रूप से पढ़ रहा होगा वो वीडियो शुरू होने से पहले लाइक करके चले जाते हैं, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद। जो वीडियो से शुरू होने से पहले ही लाइक करके चले जाते हैं उनका भी बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं। और इसी प्रकार से आप सभी का स्वागत, अभिनंदन और वंदन हमेशा ShuklaStudyPoint के द्वारा किया जाता रहेगा। धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।